22 के बाद भी से राम जन्भों में तीर्द छेत्र न्यास के द्वारा प्रवुश्री राम लला के दर्सन करने के लिए जो भी कारे उसना तैयार होगी इसके इनसार यहां पर अस्थाने अस्तर पर राज्य सरकार पुरा स्योग करके आने वाले सर्धालों को यहां पर पुरी सर्धा के साथ उन्हें दर्सन करने का उसर प्राप्त होगा यहां विवस्ता सुनिश्चित करने के लिए अपने अस्तर पर पुरा स्योग दे रही है इसके लिए टैंड सिटी भी लगाई गई है धरम सालाओं को भी तैयार किया गया है होटल्स भी यहां बने हुए हैं लखनो वारणासी प्रियागराज गोरकपूर या अन्या सहरों से यहां के आने के लिए एक बहतर ग्रीन कोरिडोर की विवस्ता भी दी गई है जिससे कहीं भी किसी को कोई दिक्कत न हो सुरक्सा की पुक्ता विवस्ता की जा रही है किसी भी अस्तर पर किसी भी सरधालों को दिक्कत न हो इसके पूरे प्रियास के जा रहे हैं अभी से तैयारियां के जा रहे हैं क्योंकि हर एक मन में उत्सा है उमंग है माज सदी के बाद या उसर आया है तो स्वाभई ग्रुप से हर सरधालू इस बात को चाहता है कि मैं भी राम लिला का दर्शन करूं मेरी अपील होगी सभी जनता जनार्दन से कि जो भावनाएं उनके मन में है वही हमारे मन में भी है और इसलिए हम लोग बहत्तर तालमेल और समनवे से अगर दर्शन करने के लिए आएंगे तो दर्शन भी हो पाएगा और किसी प्रकार का कोई कस्ट किसी भी सरधालों को और किसी भी आने वाले यात्री को अयुद्या धाम में नहीं होगी पैदल लोग न चले हम लोग देख रहे हैं बहुत सारी जगे से लोग पैदल चले आ रहे हैं वे पैदल न करें भीषण सीत लहरी चल लई है अपने बिना बताए कारिक्रम के अनुसार भी न चले राज्य के अंदर हम लोग विवस्ताइं दे रहे हैं जन पदों को भी देंगे राजियों को भी विवस्ता देंगे हर एक व विवस्ता से के साथ करेंगे हम लोग भी कोरडिनेशन करेंगे और रही हम लोग तीर छेट्र प्रवोस्री रामलला के 500 वर्षों के बाद कई सताब्तयों के बाद दरस्ण करके आनद के नभूति होगे अनद के नभूति होगे इसके लिए भी बहतर कोडिनेशन की दिसामें प्रयास प्रारम्ब किये गये हैं मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि जैसे कारिक्रम अब तक सभी सकुसल सम्पन वे हैं 22 जन्वरी का कारिक्रम भी एक अथिहासिक कारिक्रम है भारत के बिश्वास और लोक आस्ता की पुनरपर्थिस्था का भारत के गौरव की पुनरपर्थिस्था का कारिक्रम है इस कारिक्रम को हम लोग जनता जनारदन और सभी आम जन्मानस के सहयोग से पुझे संतों के आसरी बात से राम लेला की गृपा से सकुसल संपन करने में सफल होंगे आप सब भी यहाँ पर इस वीशन सीत लहरी में है मैं आप सब को भी इरते से धन्यवाद देता हूँ कि आयोध्या की पलपल की घट्टाओं को पलपल की करने के साथ यहाँ के लिए कारिकरम के अनुसार आएंगे तो किसी को भी और सुवधानी होगी इस परकार की विवस्ताइं यहाँ पर की जा रही है और प्रदेश सरकार अस्थाने प्रसासन इसमें भरपूर सहयोग करेगा कोई रेडिस्टेशन पोर्टल भी होगा सभी परकार की चीज़ें सभी चीज़ें इसमें की जा रही है अस्थाने प्रसासन के साथ लोकल अस्थर पर हम लोग इसकी विवस्ता कर रहे हैं और प्रदेश में हम लोग ने इसके लिए बीट परणाली भी लागू करने के लिए का है जो निचले अस्थर तक लोगों से संबाद बना करके उनको लाने और उनको विवस्ते तरीके से दर्शन कराने में युगदान दे सके देखे हर परकार की विवस्ताई होंगी उसके लिए हम प्लानिंग कर रहे हैं जादी आपणों को अमो वीडियो टी भुल ले गिला तेबे आमो चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेब कुछ जमें भी बुलन तो रहें